हेलो गाइस तो आ गई हूँ मैं आपको एक और मेकअप लुक दिखाने के लिए। तो आज है मेरा मूड थोड़ा सा मज़ाक करने का। अगर मैं कुछ मज़ाक करूँ तो आप सीरियस मत लेना। तो यहाँ पे मैं डॉट एन की का लिप बाम लगाऊँगी। आज मैं आपको शुरू से शुरू से दिखाऊँगी। फेस वॉश करके बैठी हूँ, जस्ट बाल भी वॉश करे हुए हैं मैंने। तो देखते जाइए एक्चुअली ये एक गरबा मेकअप था तो वहाँ पे भी एक wedding guest makeup ही होता है। तो मैंने सोचा अभी वेडिंग का सीज़न है, और वेडिंग का सीज़न है। तो यहाँ पर मैंने टोनर लगा लिया है वेडिंग जैसा मेकअप ही मैं आपके लिए दिखाऊँगी। आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, बिल्कुल झक्कास लगेंगे। तो झक्कास लगने के लिए मेरे साथ बने रहिए। इस पॉइंट पे आप अपना कोई भी सीरम लगा सकते हैं। मैं स्नेल म्यूसिन लगा रही हूँ। मुझे पैसा वेस्ट करने का बहुत ज़्यादा शौक़ हो रहा है। तो ये हेलोरोनिक सीरम जैसा काम करता है, स्नेल म्यूसिन है। इसका फुल वीडियो डालूँगी मैं अपनी बकबक के साथ। तो उस बकबक को आपने सुनना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। Love you all. तो यहाँ पर हर स्टेप के बीच में पाँच मिनट का टाइम दीजिए। मेरे पास वीडियो में टाइम नहीं होता तो आपको बैक टू बैक सारे स्टेप दिखेंगे। इसके बाद अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं आप। मैं बोटैनिकल की एंटी एजिंग क्रीम लगाऊँगी क्योंकि एज हो गई है मेरी, तो ध्यान मत दीजिएगा मेरी बातों को। तो एंटी एजिंग क्रीम आप 25 एज के बाद भी यूज़ कर सकते हैं, तो आप समझ सकते हैं सिर्फ मैं अभी 25 की हूँ। इसके बाद हम लगाएंगे, पता नहीं किसको बाय बाय कर रही हूँ मैं, I don't know, मुझे कुछ भी याद नहीं है। तो इनसाइट का प्राइमर लिया है मैंने, जेल प्राइमर है। मेरे फेस पे दो टाइप के प्राइमर जाते हैं क्योंकि मेरा टी पोर्शन ऑयली है, सी पोर्शन ड्राई है। तो आप अगर ऑयली स्किन के लिए प्राइमर देख रहे हैं तो आप जेल वाला लगाइए, अगर आप ड्राई स्किन के लिए देख रहे हैं तो क्रीम वाला लगाइए। अगर आपकी भी मेरी तरह उलझी हुई कॉम्बिनेशन स्किन है तो दोनों को लगाइए। इसके बाद मैंने फाउंडेशन लगाया है। इतनी स्पीड में फाउंडेशन कौन सी कंपनी का है ये दिख नहीं रहा, मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी। यहाँ पे जैसे मैं हिली हुई हूँ, मेरी स्क्रीन भी हिल रही है। एक्चुअली ये दिमाग में सदमा है, चार साल से नॉन स्टॉप वीडियो डालते डालते और एक भी वीडियो ना वायरल होने का असर है। डैम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं ब्लेंड कर रही हूँ अपने फाउंडेशन को। किसी भी तरीके का कोई भी मैंने फ़िल्टर नहीं लगाया है। स्विस ब्यूटी का सबसे महंगा कंसीलर भी इसको बीट कर सकता है, इस स्विस ब्यूटी के कंसीलर को। तो आप इसको ज़रूर ख़रीदना, कोई भी प्रमोशन नहीं है।
तो काफ़ी अच्छे से मैं अपनी कमियाँ छुपाऊँगी जो भी दिख रही है इस दुनिया को, क्योंकि ये पापी दुनिया जीने नहीं देगी मुझे। तो यहाँ पे मैं अपनी कमियाँ छुपाते हुए जितने भी आपके फेस पे डार्क सर्कल है, पिगमेंटेशन है, कोई भी निशान है, इस स्विस ब्यूटी के कंसीलर से ढक जाएगा, जैसे मैंने ढक दिया है। पता नहीं क्यों मेरा ट्राइपॉड, अच्छा मेरा ट्राइपॉड टूट गया है यार, नया लाना है, तो वो हिल रहा है इस वीडियो में। यहाँ पर गरीबी की सीमा पार हो गई है। मैं अपनी क्रायोलान की पैलेट घर रखा ही थी, तो ये टूटी हुई पर्पल की स्टिक से मुझे अपना कॉन्टोर करना पड़ रहा है, जो मैंने खा खा के अपना बढ़ा लिया है ना, उसको पतला दिखाने के लिए। अगर आप ऑलरेडी पतले हो तो इस स्टेप को आप छोड़ सकते हो। इतने सारे स्टेप इतनी सारी वीडियो में मैंने पहले दिखाए हैं सीरियस होके। आज मैं सीरियस नहीं हूँ तो क्या हुआ। इसको अच्छे से कर लेंगे ब्लेंड ब्लेंड ब्लेंड। ये मैंने अपनी किडनी बेच के लिया था आठ सौ नौ सौ रुपये का चिक टिंट, पर मुझे बहुत पसंद है। अब इसके ऐसे ना जैसे मैंने मार्क लगाए हैं, अगर इस जगह कोई और टिंट होता तो वो मार्क ही रह जाता, बट लैक्मे तो फिर इंडियन कंपनी है, दिल के बहुत करीब है, बहुत अच्छा ब्लेंड होता है, मज़ा आ जाता है लिप चिक टिंट टिंट को लेके इसके। अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं, रिग्रेट नहीं करेंगे, बाद में आके आप थैंक यू ही बोलेंगे मुझे। तो यहाँ मैं अपनी लाली बढ़ाते हुए लाल लाल गाल कर रही हूँ। वैसे तो लाल रह नहीं गए हैं तो लाली से ही लाल कर लूँगी। तो गाइस देखिए, अगर आपका ना फाउंडेशन और लेयरिंग क्रीम की एक के बाद एक अच्छी होएगी तो आपकी लास्ट में लुक ऐसी आएगी कि सब पूछेंगे कि किससे मेकअप कराया है, बट आप बता देना हमने खुद ही करा है। तो यहाँ पे मैं एक शेड वाइट कंसीलर ले रही हूँ एल्फ का, जिससे मैं थोड़ा सा अपनी स्किन को लिफ्ट करूँगी कि मैं गोरी हूँ, पर दाग छुपाते छुपाते मेरा गोरापन भी छुप गया। तो एक टोन वाइट करने के लिए मैंने ये एल्फ का कंसीलर लिया है। मेरा गला भी ख़राब है, <coughs> इस पे ध्यान ना देना। तो जितना भी मैंने अभी दिल्ली में जाके खाया है वो मेरे गले में आ गया है। घूमने गई थी मैं दिल्ली चार दिन के लिए, तो वहाँ से जो भी खाया है ना वो अब गले को अटैक कर रहा है। तो अब देख रहे हैं ना मैंने कैसे कैसे लगाया और कैसे कैसे ब्लेंड कर रही हूँ मैं। यही टेक्निक सीखने वाली है। हर किसी के फाउंडेशन के टेक्निक अलग होते हैं। तो लास्ट में आप लेयरिंग करते जाएंगे तो आप देखना बेस कितना फ्लोलेस लगेगा। अभी जब मैं पूरा सेट कर दूंगी तो एक बार और फिर से मैं सेट कर रही हूँ अच्छे से, कहीं पे कोई पैच ना रह जाए।
आना वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी भी हो जाएगी तो मैं अब बैठ के इसमें वॉइस ओवर कर रही हूँ तो देख लेना यार प्लीज़। यहाँ क्रायोलान का मैंने लाइट और मिक्स कलर दोनों मिक्स करके पाउडर लिया है। आप कोई और भी ले सकते हैं, मार्स का, स्विस ब्यूटी का, किसी का भी ले सकते हैं। उसको अब हम बेक कर देंगे अच्छे से जितना भी फाउंडेशन था। मैं अपना ब्लश और कॉन्टोर उन्हीं ब्लश और कॉन्टोर के पाउडर से ही सेट करना ज़्यादा अच्छे से समझती हूँ, क्योंकि एक बार क्रीम कॉन्टोर करके मेरा मोटापा छुपता नहीं है। यहाँ पर मैंने ब्लू हेवन का आईब्रो जेल यूज़ किया है, जिसको लगाते लगाते वो फैल गया है। एक लाख बार तो मैं इसके बारे में बात कर ही चुकी होंगी। तो अब ये ख़त्म हो गया है, ये कह रहा है मेरा पीछा छोड़ दे, पर जब तक दूसरा नहीं आएगा मैं इसका पीछा कैसे छोड़ूं। मेरे पास बहुत सारी आईब्रो पेंसिल है, जैसे ये मेरे हाथ में है मार्स की, पर पता नहीं क्यों मुझे अच्छी नहीं लग रही आईब्रो पेंसिल, सिर्फ मुझे जेल अच्छा लग रहा है। तो जब तक मेरा जेल वाला सीज़न चल रहा है तो आपको देखना पड़ेगा मेरे सारे जेल। यहाँ पे मैं इसमें, इस मेकअप में नीचे मोटा मोटा काजल फिल कर रही हूँ। ये लैक्मे का आइकॉनिक काजल है और इसको मैं आईज़ के ऊपर भी ऐसे ही लगा दूंगी। देन फिर ब्राउन कलर से ना मैं इसको ब्लेंड कर दूंगी, डार्केस्ट ब्राउन कलर से मैं इसको ब्लेंड कर दूंगी। देखो मैंने आपको कलर भी दिखाए हैं। तो ये मेकअप ना आप किसी भी आउटफिट के साथ कर सकते हो। ये जो स्मोकी लुक है ना, आप किसी के साथ भी करोगे तो बहुत ही फैंटास्टिक लुक लगता है, चाहे साड़ी हो, चाहे लहंगा हो, चाहे सूट हो। ये लुक मतलब बहुत रिलायबल है, किसी के साथ भी आप इसको कर सकते हो। पार्टी मेकअप में तो बहुत ही अच्छा जाता है ये स्मोकी आई मेकअप। और अगर मैंने यहाँ ग्लिटर नहीं लगाया, आप सेंटर में थोड़ा सा ग्लिटर भी दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा लुक आएगा लास्ट में देखना। कि जितना भी कलर गिर रहा है ना, इसको आप किसी भी लूज़ पाउडर को अच्छे से लेके फाउंडेशन ब्रश में रिमूव कर सकते हैं। तो मैंने लास्ट में किया था बट दिखाया नहीं है। आई मेकअप यहीं ख़त्म हो जाएगा। सिर्फ मैं वाइट काजल लगाऊंगी, आप ब्लैक लगा सकते हैं, ब्राउन लगा सकते हैं। तो एक और फ्लफ़ी ब्रश में मैंने ब्राउन कलर लेके पूरे लिड पे लगा दिया है। तो आप देख रहे हैं आई मेकअप कितना ही सीमलेस लग रहा है अभी से ही। अभी तो ज़्यादा कुछ किया नहीं है। आई बोन पे हाईलाइटर लगा दीजिए, लगाना है लगाएं, नहीं लगाना मत लगाएं, जैसे मैंने नहीं लगाया। तो पता नहीं क्या करा था मैंने चुटकियाँ मार के, मेरा ना दिमाग काम नहीं करता कभी कभी वीडियो बनाते टाइम। तो यहाँ वाइट काजल लगा लिया है मैंने नेलियो का, जिसको मैंने लोकल स्टोर से ख़रीदा था यार, ऑनलाइन तो वाइट दो बार मंगाया, पता नहीं क्या आ गया था तो मैंने अपने यहाँ एमपी की मार्केट से ही ख़रीद लिया था। यहाँ पे मैं यहाँ पे माई ग्लैम का मस्कारा लगा रही हूँ, ऑसम मस्कारा है, ऑसम ऑसम मस्कारा है, आप ट्राई कर सकते हैं। अच्छे से कोड लगा के बाद में मैंने आई लैश भी लगाए थे, आप लगाओ तो लगाओ, छोड़ दो तो छोड़ दो, आपकी मर्ज़ी है। माई ग्लैम से कॉन्टोर पाउडर से थोड़ा और मोटापा छुपाऊँगी मैं, क्योंकि देख रहे हो ना आप, मैं मोटी होती ही जा रही हूँ। कंट्रोल का नाम तो मेरी है ही नहीं कि होता क्या है, बस मेकअप सीख लिया उसी से कंट्रोल करेंगे। अब देखो हमसे भी गलतियाँ होती है। आज मेरा ना यहाँ पे ब्लश का पैच पड़ गया था तो एकदम से मैंने इसको ब्लेंड कर दिया, नहीं तो आप फाउंडेशन ब्रश लेकर या फिर स्पॉन्ज लेके उसके ऊपर लगा दोगे तो हल्का हो जाएगा। हर कोई परफेक्ट नहीं होता दुनिया में। यहाँ पे सेटिंग स्प्रे लगाया है मैंने और फिर मैं मार्स की इकलौती मेरे पास जो ये आउटलाइन है, इससे मैं आउटलाइन कर रही हूँ। देन यहाँ मैं गुड्डा को डांट रही हूँ, पता नहीं क्यों डांट रही हूँ, मुझे नहीं पता। बहुत दिनों पहले किया था तो इतना याद नहीं है मुझे। तो हर किसी को अपने लिप का ना शेड वो पता होता है कि कैसे फिलअप करना है। तो यहाँ मैंने रेड कलर लगा लिया था, पता नहीं ये है मेरे पास फेसेस कनाडा का बड़ा औसम कलर है यार, पर मुझे ये समझ नहीं आ रहा मैंने ये लिप को आउटलाइन कैसे किया, बाद में ठीक किया होगा ऑफ कैमरा, क्योंकि एक ऊपर नीचे लग रहा है अभी। तो देखो गलतियाँ तो इंसान से ही होती है, मैं भी इंसान ही हूँ। देखो अब मैं ठीक करूँगी, तो मैं वही कह रही हूँ ना, गलतियाँ तो इंसान से ही होती है। तो अब मैं आपको ट्रांजिशन दिखाऊँगी अपना। ये मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया है। सिर्फ़ और सिर्फ मैंने साड़ी वेयर करके दो डॉट लगा लिए हैं, आप वो ना लगाएं और आपका पार्टी मेकअप बिल्कुल रेडी है। ये ज्वेलरी साड़ी पहनी है मैंने ब्लैक कलर की, बहुत सारे रील डाली है। अभी तक आपने मेरे को ऑफिशियल Bhawna kanjwani पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। और अभी तक यहाँ तक आप देखते आए ना मेरा मेकअप, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार। इस बच्ची को देखो, उसकी माँ को देखो, कर लो। इतनी मेहनत से मैंने ये मेकअप शूट किया है आपके लिए, तो प्लीज़ कर लो, इसमें सब्सक्राइब कर लो यार। क्या जाता है एक इंसान को हेल्प करने के लिए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा एक दो दिन में। लगी तो हुई हूँ मैं, ज्वेलरी का वेट कर रही हूँ, क्योंकि सारी ज्वेलरी मिलती जुलती डाल दूँगी तो भी ट्रोल हो जाऊँगी। यहाँ पे मेरी बदतमीज़ियाँ चलती रहती है। फ़ोटो सेशन का मुझे शौक़ है, पर फ़ोटो सेशन करता नहीं है कोई, तो जैसी टेढ़ी मेढ़ी आती है वो मैं खुद ही कर लेती हूँ। तो लव यू ऑल, ध्यान रखिए अपना और अपनों का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।